आज हम बात करें मिश्टर आजय के डियाजी से वाज जिंग का व्यू बताएगे अजय से जिंग के बारे में क्या लगता है अग्यू धन्यबाद वीजया रफ्रें पूरे बेस मेटल की बात करें तो पिछले अप्टे तक हमने देखा बेस मेटल सीमी डायरेमेट कर रहा था जैसी हमने यूएस के एलेक्शन के अपडेट आते वे देखें उसके बाद एक सभी बेस मेटल में हमने एक अच्छी खासी तीजी आते वे देखता है करके जिंग की बात करें तो पहले हमने देखा था कि 200 का एक स्टॉंग रेजिस्टेंट बन चुका था इन फेक्ट दो- आउट अमेरिका चाइना चेली यहां पर हमने देखा था कि काफी स्टॉंटर्स का प्रोडेक्शन कट हुआ था जिसके चलते पाइस में अच्छा का उच्छाल मिला था बट दोसों का लेवल नहीं तोड़ पा रहा था बट हमने लास्ट वीग देखा था कि जिस जिसके बाद एक पूरे ही बेस मेटल पैक में हमने एक अच्छी खासी तेजी देखी नौड़ एलेक्शन के बाद हमने डॉलर में थोड़ा थोड़ा किरावट आती वे देख रहे हैं जो एक सपोर्ट भी देरा है पूरी बेस मेटल को इस आपनाओ हमें लगता है बेस मेटल में रन अप तो काफी हो चुका है इन फैक अगर हम अगर आम जिन की बात करें तो प्रईयस में उनने एक अच्छा कासा रैली बनते वे देखा है इस आपनाओ बट हमें उनका एक कहिना की प्रॉफिट बुकिंग रह सकती है काउंटर पे तो इंटरनेशन में हमने देखा कि संगाई में जो चुन के दो परसेंट की तीजी के साथ करीबन 20 जा 300 युवान टन के करीब टेट कर रहा है अब यहां से साइकोलोजिकल 20-500 का लेवल नहीं त इस पे तो एक करेक्टिव ड्रॉप लगा सकता है जो नीचे में 202-203 तक का सपोर्ट बनता है तो इसला देगी टोटल बेसमेटल नोडाउट कोविड के जो कंसर्न है वैक्शिन को लेकर वो थोड़ा कम हुआ है वो भी बेसमेट को सपोर्ट करना चाहिए बट टेक्निकल कि मार्केट इस चीजों को डिसकाउंट कर चुका है तो आज 210 के करीब आउट स्टेज कर रहा है इस वड़ यहां पर हमें थोड़ा समलना चाहिए 212-1.5 का स्टॉक्ष मेंटेन लखना चाहिए और यहां से अगर हम बिक्वाली करते हैं तो मुझे लगता है एक टेक्निकल पुल बैक मिल सकता है यह 203-202 तक का लेवल मिल सकता है तो अगले दो-तीन दिन काफी इंपॉर्टन आएंगे और यहां पर हमें लगता है कि जिंग में बिक्वाली कर निचे 210 पर जो डाउन साइड में मुझे लगता है 202-202 तक मिल जाएगा बर ज्यानकि यह शॉर्ट में गिलावट है जब तक प्राइजेट 200 के उपर होल्ट है तो 200 से लेकर 212 का जो यह जीज है इस जीज में ही मार्केट प्रीड करता हुआ दिखाई देगा धन्यवादी